मुझे तो ट्रे में से आइस क्यूब निकालना एक काफी मुश्किल काम लगता है, इसलिए मैं हमेशा आइस क्यूब बोटल यूज करता हूँ, इसमें पानी फिल करके फ्रीजर में सीधा रख दो और उसके बाद जैसे ही आप दोनों साइट पुल करेंगे आइस सारी बहार जाएगी, इसका लेटेस प्राइस चेक करने के लिए वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा,